हेलो एवरिवान कैसे हो उम्यद्खत्यू कि आप सब बहुत अच्छी होंगे और अभी इवनिंग का डायम हो रहा है चार बजने वाले हैं और मैंने यह पैन मगाई हैं दो कुछ पातियों कि यह दो पैन मैंने मगाई हैं अपना सेकंड चानिल के काम करने के लिए तो आपको करें मगाई तो उन से दूसरे तरीके का और वो ले कर आएं दूसरे तरीके का तो यह है किट मेरे सब्सक्राइब की पूरी इसमें दो कॉपियां दो पैन और दो पैन यह वाले रखते हूं कि मैं इसका काम करते हूं आप बढ़ाई सुरू हो गया है तो बहुत सारे उसमें पदर भी तो मुझे अभी काम करना है सेकंड चैनल का और सेकंड चैनल के वीडियो बनानी है जिसके मैंने टॉपिक लिखके हुए हैं और बाहर आज मी लोग वैठे हुए है और ऑरों की बात्चीच चल रहे हैं मीटिंग चल रही हैं जो मधानमाली के मेरे वह बैठी है सामन पर जाती नहीं है तो इस पर आएंदी मेरे बहुत दिन से सोचिए हो किस से माओं किस से माओं दियू नी जाती क्योंकि यह पेन फोड़ा दूर मिलते है और दियू को मैं बेज नी सकती है तो गरुव लेकर आएंदी यह बहां से पैन तो यह देगे शैलो का है यह दियू नि पापा की थोए है कैसी लगए दियू कमेंट मगा बताना इसी दूरेव के लिए एक लाक जरूर करते हो पापा अच्छियो आ पैन के लिए औहां से Amaan के लिए पापा लाई banc लाया दे करेंव तो मैंने हुआ है अपने आछ बनाए है अपड़ी तो मिली और वस्त बावा मांगा की एडिली बनाओ लिए बावा को देना वैसे मैं बनाए थी तो भीजी ती उपर उस टाम भावा थे नहीं और आज बोल रहा है कि बनाना तो भीजना उपर तो मैं भीजूंगी बावा के लिए ऐसे आज इडली बना रहे थी लेकिन लोकी और कद्दू वगेरा नहीं था तो इसी वज़से मैं इडल Hello everyone, welcome back to my channel कैसे हो आप सब उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और यहाँ पर मैं कर रही हूँ अपना night care routine आप लोक कैसे हो कमेंट करके मुझे जरूर बताईएगा और आप लोको से request करती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नहीं आते हो तो please मेरे चैनल को subscribe करिएगा मुझे आगे बढ़ाने में help करिए और जितने लोग भी मुझे देखते हैं उनका दिल से सुक्रिया बोलती हूँ और जो लोग कमेंट करते हैं कि आप कभी न कभी आगे जाओगी उस दिन मेरे एक सब्सक्राइबर का message आए है कि दिदी आप मैं आपकी वीडियो ह और जो पीया से दूआ किया गरे और जाए कि मैं भी आगे जाओं महनत तो मैं बहुत कर रही हूँ साइध बहुत कर रही हूँ तो बहुत ही जादा मैं महनत कर रही हूँ लेकिन result इतना नहीं मिल नहीं मिल डाई डॉन नूप क्यों but होता है ना कि रोना हाता जब महनत करो रिजल्ट ना मिले तो दुख तो होता ही है तो मैंने नाइट के रूटीन में ज्यादा कुछ नहीं नाइट क्रीम और लिप बाम लगा कर सोती हूं जिससे मेरे ओठ और चहरा सहीरे और यह है मॉर्णिंग की क्लिप हमने यहां पर कर रहे हूं बैड को साइट बैड को सही कर रही हूं आप लोग देख सकते हूं रूम के हलत क्या हो रही है बहुत मैशी हो जाता है रूम अतब एक रूम है ना थोड़ी सी डिफिकल्टी तो होती ही है तो मैं आपको बता दू कल मेरे पर सुज़न कमेंट आयते कि यह ना कॉम्प्रोमाइस कर लो अपने सुस्रावाल चीश से बॉलते हैं लोग समझधधा कर लेते हैं किस चीश पर समझधा करोगे क्पा आप लूकों लगता है कि जहां घर बिगड़ रहा हो जब बड़ा इनसान सुदढरने के लिए रैडि ना हो माँ कंप्रमाइस करने से कुछ हो गा नहीं होता कंप्रमाइस भी मैं एक कमरे में हूँ या दो कमरे में आप Полों की दूआ रहीं तो गववान की खरफा से घर भी हो जाएगा खुद का होगा और वहाँ पर Kids बोल पाएगा कि यह न तुम्हारी इमिद रिलो न दिया है कि तुम्हारे कुद KE बापन दिया है यह सब बोलते नो वह चीज भी नहीं होगे, वहारा खुद का होगा, हमारी मेहनत का होगा, आप दूआ करिएगा कि हम लोग भी जल्ले ली ग्रो करें और हम लोग भी आगे भड़ें, तो बस सबसे जादा दूआ हो मेरी प्यारी सब्सक्राइबर हैं, वो मेरी ली हमेशा दूआ करती हैं, और मैं भगवान से ऐसे ही बोल तो कि भगवान अच्छे लोग की दुनिया में कमी होती जा रही है, हैल्फ करो और इनों को भी आगे भड़ाओ, जो लोग दूसरों की खुशी में खुश रहते हैं, भगवान उनको हमेशा खुश रखे, और जो दूसरों की खुशी में जलते हैं, परिशान होते हैं भगवान वो हमेसे जलते ही रहें और हमेसे परिशान ही होते रहें दूसरों की बढ़ोतरी को देखकर जो परिशान होते हैं और गंदे-गंदे कमेंट करते हैं या जलते हैं भगवान करें वो हमेसे जलते ही रहें क्योंकि उनको इसी चीज़ में मज़ा आ हम पहले पाद जितना है हम उसमें सैटिसफायड है और देरे-देरे करके बहुत हो जाएगा मतलब अभी इतना हुआ है तोड़ा-थोड़ा करके और भी हो जाएगा पहले तो बिल्कुल भी नहीं था उससाब से हमने बहुत कुछ मैंने बहुत कुछ कर लिया है बहुत ज़्यादा मैशी मैशी से गंदा गंदा सा हो रहा था तो मैंने सारा जो घर है वो सेट कर दिया और आप लोग देख सकते हो कि दियू क्या कर रही है मस्ती कर दिया पीछे से और यहां पर यह देखिए जाडू बगर मैं लगा लुए तो मैंने ट्राइपट यहां से आप लोग दिया है और यह देखिए नो टंकी दियोगी नो टंकी देखिए आप लोग दियोगी मस्ती देखिए ऐसे ही करती है यह मुझे परिशान मैं काम करके फिर होनी पाऊंगी उससे पहले यह मिरे लिए काम बढ़ा के रग देती है एक तरफा से तो मैं बहु ज़्य करते हैं तो फोन कि rope me न हैंसे फेलग करते हैं धायर करते हैं तो यहां पर यही होता है है और मऊनि फोसारा ब्रूंस आरब्लभ मेर इंद्र सब्स्क्राइब गया है और और में दियो के आप लिए जिबुशाराalyst dissolve थे इफ इंक हग दß ने इक ली माई। चोटे बच्चे होते हैं ना बच्चे मानते नहीं हैं तो बस यही कारण है कि वह बहुत ज्यादा परिशानी होती है तो बस चलिए मैं यहाँ पर जाड़ू बाड़ू लगा लेती हूँ पर आज मैं दिखाऊंगे इपने भाई बेनों के कि हम लोग कैसे मस्ती करते हैं क्या करते हैं घर पर आने के बाद कैसे तेहल का मचा रहता है हमारे घर में भेन के आने के बाद बहुत ज़्यादा अच्छा भी लगनी लगा है वैसे में बोर भी हो जाती थी अकेले है रहा कर ले वस्भी ही दूसरों को जलाना चाहिए जब जलते हैं इनसान तो उसको और जलाना चाहिए मैं तो यही बोलती हूँ और जलाओ खूब जलाओ कि उनके बाग़े मैं साथ जलना ही लिखाए और वो जलते ही रहेंगे, लाइफ में कुछ नहीं कर पाएंगे, खुश रहना, दूसरों के खुशी से जलना बहुत ही ज्यादा परेशानी होती है, तो यहाँ पर रहना मैं और दियू जोगे हम लोग हैं, और अच्छी तरह से यहाँ पर डश्ट, जो कूड़ा है वगरा है मैं डश्ट कार्ड में भढ़ लूँगी, और उसके बाद मैं यहाँ पर आप लोग अपनी भाई भेनों से मिला देती हैं, आप लोग कमेंट कर रहे हैं तो आप लोग ने देख लिया कि हम लोग कितनी मस्ती करते हैं भाई भेन मेलकर और यहाँ पर पैदा हम लोग वीडियो शूट कर रहे थे, आप लोग के लिए हमने एक कॉमेटी वीडियो शूट कर रहे थी, लेकिन बीच में लाइट चलीगी जिसके कारण से वीडियो तो अच्छी शूट होई, लेकिन फिर हम लोग बहुत काले-काले से और अजीब-जीब सा फेस लग रहा था, मैं लाइट नहीं आ पा रहे थी, फ्लैस से हमने लाइट की, जो मुवाइल की लाइट होती, उससे शूट करी, बट उससे वो चीज नहीं आ पा रहे थी, तो फिर ह दुकान पर गए हुए हैं, दुकान पर, क्योंकि यहां पर लोगडाउन खुल चुका है, तो किसी काम से गोदा बगेरा सही करने गए हैं, आप लोग बताईएगा, आप लोग के लोगडाउन खुल गया या नहीं खुला या फिर क्या रूल्स और रेगुलेशन नियु आ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि भगवान मेरे को मेरी महनस से आगे बढ़ाए, कल मैंने एक मुवी देखी थी, शीक्रेट सुपरिष्टार यार उससे मुझे बहुत हिम्मत मिली, शीक्रेट सुपरिष्टार अगर आप नहीं देखे तो आप जाकर देख सकते हैं, तो यहां प पकाऊंगी, भूझओंगी, काफी अच्छी तरह से भूझने होते हैं, यह बतलब जितना अच्छा भूझ लोगे, उतना अच्छा यह आपके करेले में टेस्ट आता है, तो यह से यह भूझ गया है, तो मैंने यहां पर डाल दिया है, नमक, धनिया पाउडर, तो सुरी न कारण से प्याज नहीं डाल रहे है, तो यह देखिए, मेरा जो मसाला है, वो डेडी हो चुका है, अब इसे मैं अच्छी तरह से पका लूँगी, देन ठंडा कर लूँगी, उसके बाद जो मैंने करेले कट करे थे, कल ही जो कल करे थे, आप लोगे सामने, जो मैंने नमक करे वाश करके, आप लोग अच्छी तरह से तब उसके बाद आप लोग यеспसाले बनाईए, आप में आप ताल रही हो थोड़ा सा तो लासा गरब मसाला, थोड़ा सा मैं यहापर डालूं के आम चूर पाउडर इसे घटता हो जाएगा तो यहां पर मैं आम चूर पाउडर गड़ मसाला एड़ कर रही हूँ बस यहाँ पर हम इसको अच्छी तरह से मिला लूँगी ताकि यह जो मसाला है वो अच्छी तरह से मिल जाए और जो अम मैंने करेले जो भी मेरे एक पास करेले थे जिनको मैंने बीच से साफ करके रखा अब भी से चीर कर गट करके रखा था उसको मैं अच्छी तरह से इसमें मिला लूँगी और अभी मैंने नमक एड़ नहीं कर रहा है अब मैं इसमें नमक एड़ कर रही अफर से आप लोग इस बात का ध्यार लखिए गर नमक एड़ नहीं कर रहा है मेरी एक सब्सक्राइबर हुलेती है दिदी हमें करेले बनाना नहीं आथा तो मैं सिंपल तरह के से करेले बनाते हूं बहुत ही यादा यमी बनते हैं ये करेले चाहें तो आप इस मसाले में प्याज भी एड़ कर सकते हो उसके बाद प्याज निकार लीजिए अलग फिर ये मसाला एड़ करिए प्र और मसाले को मिक्स करिए तब उसमें भर लीजिए ऐसा भी कर सकते हो आप तेल में हींगो जीरा डालके और प्याज प्याज भूल लीजिए उसके बाद ये अलग से मसाला भूल लीजिए फिर दोनों को मिला दीजिए फिर मसाले इसमें भर लीजिए अच्छी तरी किसे तो य लोग भी बहुत अच्छा चैलेंज करेंगे या कुछ टिप्स दे सकते हों कि दीदी आप ये करिए आप ये करिए इस दिशा के साथ तो मैं वो भी करूंगे तो यहाँ पर जो मेरे मसाले हैं मसाले के वो भर गए हैं अब इनको मैं पकाऊंगी कड़ाई के अंदर तो आज की वीडियो आप लोगो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा मैंने आप लोग के साथ मोश्टली रूटिन सेयर करने की गोसिस किया बस पहुंचा लगाना और कपड़े दोना शियर नहीं करा है क्योंकि मैं वो काफी वार कर चुकी हो तो आज नहीं करा है तो आज मैंन जबस एक ही कड़ाई है तो थोड़ी से परिशानी होती है मुझे दूसरी कड़ाई लानी है मुझे कई सारे सामाल लानी है लेकिन आप लोग को पता है न कि हमेना बजट देखना पड़ता है देकि हर चीज़ बजट के कोर्डिंग होती है एक दम से नहीं ले सकते हैं और आप लोग सोचा कि मेरे यूट्यूब से पेमेंट आ रही है तो मेरे यूट्यूब से पेमेंट नहीं आ रही है दो महीने हो गए एक रुपा नहीं आया है और इस महीने भी नहीं आने वाली ऐसा लग रहा है क्योंकि बिल्कुल डॉलर नहीं बन रहे हैं साती सात नेक्स्ट म पर देख सकते हैं कि तो बहुत जादा परेशानी हो रही है तो यहां पर मेरे जो करेले हैं वो बन के रेडियो हो गए हैं आप लोग देख सकते हो कितने अच्छे लग रहे हैं और यह सारा जो मसाला है मैं इसके अंदर एड कर लोगे और यह वाली वीडियो में यहीं एंड कर देती हूँ मैं मिलती हूँ नेक्ट वीडियो के साथ हो सका तो मैं आज लाइव आउँगे कमेंट करके बताइएगा मैं लाइव आओ या नहीं तब तक के लिए बाई and take care subscribe जरू कर दीजेवे